अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं बना रही हूँ प्रॉन्स का पुलाव, यानी झींगा पुलाव। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर झींगे लिए हैं जो तकरीबन आधा किलो से थोड़े ज़्यादा है। और ये वाला जो आप मसाला देख रहे हैं ना, हरा धनिया, हरी मिर्च, जीरा वगैरह, ये सब मुझको पीस कर लेना है। इसमें चार से पाँच लौंग है और चार से पाँच इलायची है। और दो दो से तीन मैंने यहाँ पर आलू कट करके लिए है, दो टमाटर और दो प्याज। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट है थोड़ा सा, तीन चम्मच और थोड़े से हरे मटर। और हरे मटर जो आप देख रहे हैं ना, ये अभी यहाँ पर आ, हरे मटर जो होते हैं ना, फ्रेश जो फली वाले आते हैं, उसका सीज़न नहीं है। तो यहाँ पर ये मेरे पास कैसे आए, जब सीज़न था ना तब मैंने इसको साफ़ करके इस तरह से छील कर फ्रीज़र में रखी थी। तो मैं इस तरह से स्टोर करके रखती हूँ मटर को, तो मेरे पास वो है तो मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। क्योंकि प्रॉन्स के पुलाव में जो है ना, आप मटर यूज़ करोगे ना, मटर और आलू, तो बहुत ही अच्छा पुलाव बनता है हमारा, बहुत टेस्टी यम्मी सा पुलाव बनता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने तीन बड़े चम्मच तेल ले लिया, उसमें मैंने प्याज डाल दिए और प्याज को जो है हम अच्छे से भून लेंगे। अब जब मैं प्याज भून रही थी तब मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया था, क्योंकि जब हम प्याज को भूनते रहते हैं उसमें हम नमक डालते हैं तो प्याज हमारी जल्दी से सॉफ्ट होती है। फिर मैंने प्याज जो है वो हमारी भून ली थी, उसके बाद में मैंने इसमें टमाटर ऐड किया और इसके बाद टमाटर और प्याज दोनों को हम थोड़े सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। प्याज तो हमारी ब्राउन हो चुकी है, बस हमको टमाटर सॉफ्ट होने तक इसको अच्छे से चलाना है इस तरह से। तो देखिए मैंने इसमें टमाटर डाल दिए और टमाटर को भी मैंने अच्छे से थोड़ा भून लिया है। और ये देखिए यहाँ पर टमाटर जो है हमारे एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट जो है ना वो हमको ज़्यादा नहीं लेना है, दो चम्मच या तो फिर तीन चम्मच, बस इतना ही लेना है। क्योंकि इसमें क्या होता है, अदरक लहसुन का पेस्ट ज़्यादा होने से ना पूरे पुलाव में सिर्फ अदरक लहसुन के पेस्ट की स्मेल आते रहेंगी, तो वो हमको नहीं चाहिए। उसके बाद जो मैंने आपको हरा मसाला दिखाया था ना, हरा धनिया, एक हरी मिर्च और दो से कितने थे, चार से पाँच इलायची और चार से पाँच लौंग, वो मैंने इसमें पीस लिए। उसके बाद मैंने वो ग्रीन पेस्ट हमारा डाल दिया, फिर उसमें मैंने एक छोटा सा चम्मच हल्दी का डाल दिया और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी प्रॉन्स। हमारे मसालों को जो है हमें अच्छे से भून लेना है, जब तक कि उसमें से ऐसा ऑयल निकलने लगे ना तब तक हमको भूनना है। तो उसमें मैंने डाले अभी हरे मटर, फिर मैंने जो आलू थे मेरे कट करके लिए हुए वो मैंने इसमें डाले और इस तरह से चलाते रहना है। उसके बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी हमारे प्रॉन्स, तो यानी झींगा।
और ये छोटे साइज़ के झींगे हैं, ज़्यादा बड़े नहीं हैं। पुलाव में छोटे साइज़ के ही झींगे अच्छे लगते हैं और बड़े वाले झींगे जो रहते हैं ना, उसका पुलाव अच्छा नहीं लगता, उसकी बिरयानी अच्छी लगती है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से प्लेट ढककर मैं रख दूँगी कम से कम दस मिनट के लिए, क्योंकि इसमें आलू है और आलू को पकना बहुत ज़रूरी है, वरना फिर जो है चावल हमारे जल्दी पकते हैं और आलू जो है वो कच्चे ही रहते हैं, इसलिए मसाले में आलू डालकर इसको अच्छे से भून लेंगे और 10 मिनट के लिए इसको इस तरह से ढक कर रखेंगे। उसके बाद हम 10 मिनट के बाद इसमें चावल डाल देंगे और यहाँ पर चावल मैंने चार कप लिए हैं, क्योंकि मैं पाँच छः लोगों का खाना बना रही हूँ तो फिर मैंने यहाँ पर चार कप जो है वो चावल लिए थे कप के हिसाब से। और अब मैं उसमें पानी डाल दूँगी। तो इसको जो है अब हम अच्छे से चलाएंगे और अगर आप अभी नमक टेस्ट कर ले, अगर आपको अभी, क्योंकि हमने प्याज जब हम भून रहे थे तब हमने नमक डाला था, तो अभी आप जो है फिर से एक बार चेक कर ले कि नमक बराबर है या नहीं, क्योंकि ये हमारा लास्ट है, इसके बाद हम इसमें कुछ भी नहीं डालने वाले हैं। सिर्फ लास्ट को जो है हमको थोड़ा सा हरा धनिया कट करके ऊपर से डालना है। तो देखिए मैंने इसको रखा था कुछ देर के लिए ढककर और अभी जो है वो अच्छे से थोड़ा बॉयल आना उसमें शुरू हो गया था। फिर मैंने इसको एक बार से चलाया और अभी मैं फिर से हटाकर देखूंगी। ये देखिए ऊपर पानी है और अगर हम दोबारा इसको इस तरह से चलाएंगे ना तो जितना ऊपर पानी था वो सारा नीचे जाकर बैठेगा और पुलाव जो है वो आपका फिर से अच्छे से पकने लगेगा। तो फाइनली मैंने इसमें हरा धनिया कट करके डाला और इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और हम जो है फिर से 10 मिनट के लिए इसको स्लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे, दम के लिए छोड़ देंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। आप लोग ज़रूर मेरी ये वाली रेसिपी ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं हमारा पुलाव जो है वो एकदम अच्छे से बनकर रेडी हो चुका है। ये देखिए प्रॉन्स का पुलाव है विथ Aloo mutter, बहुत ही यमी और बहुत ही अच्छा लगता है। इसके साथ में आप दही वाला रायता जो होता है, कुचुम्बर होता है, वो बना सकते हैं। पापड़ वगैरह, अचार वगैरह के साथ में खाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है, बहुत मज़े का बनता है। और आपको कैसी लगा मेरा ये आज का वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो ये देखिए हमारी प्लेट यहाँ पर लग चुकी है और हम लोग सब खाना खाने के लिए बैठ गए हैं और मैंने साथ में थोड़े से प्रॉन्स को फ्राई भी कर लिए थे। तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।